नमस्कार, मैं अंजना और आप देख रहे हैं the Khabardar news. आइए बढ़ते हैं एमपी की मुख्य खबरों की ओर। एक्सपर्ट बोले अगर मशीन टूटी दूसरी भी नहीं आएगी, मुहाने पर पानी का रिसाव बढ़ा। उत्तरकाशी के सिलक्यारा टनल में फंसे इकतालीस मजदूरों को बाहर निकालने की कोशिशों में हर दिन नई नई बाधाएं सामने आ रही हैं। मजदूरों से महज 10 मीटर दूर अमेरिकी ऑगर मशीन टूट गई, जिसके कारण रेस्क्यू का काम शुक्रवार से रुका है। International tunnelling expert Arnold Dix ने कहा है कि अब ऑगर से ड्रिलिंग नहीं होगी, ना ही दूसरी मशीन बुलाई जाएगी। इंदौर के स्कूल में पीटे गए छात्रा ने खाना छोड़ा, मारते धकाते हुए वीडियो आया सामने, अब पिता ने कही यह बात। इंदौर के सेंट पॉल स्कूल कैंपस में तीन दिन पहले सीनियर छात्र की पिटाई से घायल नौवीं का स्टूडेंट सदमे में है। उसके जबड़े में सूजन है, उसने दो दिन से खाना नहीं खाया है, सिर्फ लिक्विड डाइट ले रहा है। डॉक्टर का कहना है कि अगर चोट थोड़ी और गहरी होती तो छात्र एक आंख की रोशनी हमेशा के लिए खो सकता था। उसके पिता ने कहा कि वह बच्चे को स्कूल से निकाल लेंगे। मध्य प्रदेश में चार प्रतिशत डीए पर सरकार खामोश, छत्तीसगढ़ राजस्थान में मिलेगा महंगाई भत्ता, एमपी में इंतजार कर रहे कर्मचारी। विधानसभा चुनाव के लिए लागू आचार संहिता के बीच राजस्थान के बाद अब छत्तीसगढ़ के कर्मचारियों व अधिकारियों को महंगाई भत्ता मिलना तय हो गया है। एमपी में इसके लिए अफसरों कर्मचारियों को सरकार के फैसले का इंतजार है। कर्मचारी अधिकारी संगठनों का कहना है कि सरकार जानबूझकर कर्मचारियों को मिलने वाले भत्तों के भुगतान में देरी कर रही है। सड़क किनारे पेशाब कर रहे दोस्तों को कार ने रौंदा, पार्टी कर लौटते समय हुआ हादसा, इलाज के दौरान एक की मौत। भोपाल में सड़क किनारे पेशाब कर रहे दो दोस्तों को कार ने टक्कर मार दी। हादसे में एक युवक की मौत हो गई। हादसे के बाद दोनों युवकों को इलाज के लिए जेपी अस्पताल पहुंचाया गया, जहां से गंभीर रूप से घायल युवक को हमीदिया अस्पताल रेफर कर दिया गया, जबकि दूसरे को प्राथमिक इलाज के बाद छुट्टी दे दी गई। उपचार के दौरान गंभीर घायल युवक की शनिवार तड़के मौत हो गई। ओवर स्पीड गाड़ियों के लिए खड़ी है इंटरसेप्टर व्हीकल, डेढ़ किलोमीटर दूर से वाहनों की स्पीड का लगा लेती है पता। अगर आप हाईवे में अपनी गाड़ी तेज रफ्तार से भगा रहे हैं तो जरा सावधान रहें, क्योंकि आपकी गाड़ी को मध्य प्रदेश पुलिस के जवान डेढ़ किलोमीटर दूर से देखकर यह पता लगा लेंगे कि आपकी गाड़ी की स्पीड कितनी है। ऐसे में आपको ओवर स्पीड गाड़ी चलाने में चालान भी देना होगा। मध्य प्रदेश पुलिस इंटरसेप्टर व्हीकल के साथ इन दिनों हाईवे पर तैनात है, जो कि तेज रफ्तार से वाहन चलाने वालों के खिलाफ कार्रवाई कर रही है। सागर में भोपाल रोड पर बस पलटी, यात्रियों को आई मामूली चोटें, लगेज से ओवरलोड थी बस। सागर की मोतीनगर थाना क्षेत्र के ग्राम रतौना के पास सागर भोपाल रोड पर तेज रफ्तार यात्री बस अनियंत्रित होकर पलट गई। दुर्घटना में बस में सवार करीब आठ यात्रियों को हल्की चोटें आई हैं, किसी के हताहत होने की सूचना नहीं है। घटनाक्रम की जानकारी मिलते ही मोतीनगर थाना पुलिस मौके पर पहुंची और घायलों को अस्पताल भेजा।
सागर में धमकाकर छात्रा के साथ किया दुष्कर्म, रिश्तेदार के घर शादी समारोह में हुई पहचान, दोस्त के रूम पर ले जाकर किया था गलत काम। सागर के गोपालगंज थाना में सत्रह वर्षीय छात्रा ने दुष्कर्म की शिकायत की है। पीड़िता ने बताया कि आरोपी ने डरा धमकाकर जबरदस्ती दुष्कर्म किया। मामले की शिकायत पर पुलिस ने प्रकरण दर्ज कर जांच में लिया है। वहीं कार्रवाई करते हुए आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। राज्यसभा में एमपी की पांच सीटों पर नंबर गेम, मौजूदा चार सीटों को बचाने भाजपा को चाहिए एक सौ बावन विधायक, अप्रैल में खत्म होगा कार्यकाल। मध्य प्रदेश में तीन दिसंबर को विधानसभा चुनाव के नतीजे आएंगे। इन नतीजों से दो सवालों के जवाब मिलेंगे। मध्य प्रदेश में किस पार्टी की सरकार बनेगी? अप्रैल दो हज़ार चौबीस में खाली हो रही राज्यसभा की पांच सीटों में से कितनी किस पार्टी के खाते में जाएंगी? मोदी ने तेजस फाइटर प्लेन में उड़ान भरी, कहा गजब का एक्सपीरियंस था, देश की स्वदेशी क्षमताओं पर भरोसा और बढ़ा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बेंगलुरु में शनिवार पच्चीस नवंबर को तेजस फाइटर प्लेन में उड़ान भरी। पीएम ने कहा, तेजस में सफलतापूर्वक सॉर्टी की, ये गजब का अनुभव रहा। इस उड़ान से मेरे अंदर देश की स्वदेशी क्षमताओं पर भरोसा और बढ़ गया है। इंदौर में प्रकाश पर्व पर नगर कीर्तन, जगह जगह स्वागत, ढाल कृपाल के साथ प्रदर्शन, खुद संभाल रही सफाई और ट्रैफिक व्यवस्था। इंदौर में सिख समाज द्वारा गुरु नानक देव के पाँच सौ चौवनवें प्रकाश गुरु पर्व पर गुरुद्वारा इमली साहिब से नगर कीर्तन निकाला जा रहा है। यह कीर्तन सुबह ग्यारह बजे से शुरू हुआ, जो रीगल ब्रिज से होते हुए फिर से इमली साहिब पर पहुंचेगा। अब तक के लिए बस इतना ही। फिर मिलते हैं कुछ ऐसी ही प्रमुख खबरों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए द khabardar news.